Welcome to Shreejifood. आज हम बनाएंगे एक इवनिंग स्नैक्स या आप किटी पार्टी में सर्व कर सको उस तरह की एक रेसिपी बनाने वाले हैं। आज मैं आपको poha की कटलेट्स बनाना सिखाने वाली हूँ। ये कटलेट्स ऊपर से एकदम क्रिस्पी और खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए उसे किस तरह से बनाना है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले हमें आलू को बॉईल करके मैश कर लेना है। ये मैंने 600 ग्राम आलू को बॉईल करके मैश कर लिया है। अब हम इसमें मसाले करेंगे। तो सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक ऐड करें। वन टीस्पून जितना धनिए और जीरे का पाउडर, दो टीस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, हाफ टी स्पून जितना garam masala, थोड़ा सा black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर, एक capsicum और दो से तीन हरी मिर्च को मैंने कट कर लिया है, वो ऐड करेंगे। हरा धनिया ऐड कर दे। दो टीस्पून जितना हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। लहसुन ऐड करना चाहो तो भी ऐड कर सकते हो। poha को मैंने 10 मिनट पहले भिगो के रखा था, वो इसमें ऐड करना है। तो उससे पहले हम आलू का मिक्सचर एक बार मिक्स कर लेते हैं। जो poha हमने भिगो के रखा था उसे एक बार हाथ से मिक्स कर ले। poha आलू के मिक्सचर में ऐड कर देना है। ये 300 ग्राम poha मैंने लिया था और कप से नापते हैं तो ये दो से ढाई कप जितना poha है। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर ले।
हर रोज़ इस तरह की नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और बाजू में दिए गए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जिन्होंने मेरे चैनल को SUBSCRIBE किया हुआ है उनका धन्यवाद।
मार्केट में इस तरह के कटलेट्स के मोल्ड मिलते हैं, उससे हम कटलेट बनाएंगे। तो जो मिक्सचर हमने रेडी करके रखा है उसमें से थोड़ा ले ले और इस तरह से पहले गोले जैसा बना ले। थोड़ा टाइट प्रेस करें ताकि कटलेट्स का शेप अच्छा आए। इसे मोल्ड में इस तरह से टाइट प्रेस कर ले। जितना टाइट प्रेस करोगे उतना ही कटलेट्स का शेप अच्छा बनता है। इस तरह से करने के बाद प्लेट पे इस तरह से आपको थोड़ा उसे शेप दे देना है। अब किनारों से इसे अलग करते जाए।
बहुत ही इजीली ये बन जाता है। इस तरह से हमें कटलेट्स बनानी है तो मैं इसी तरह से सारी कटलेट्स पहले बना लेती हूँ। इसी तरह से हम बनाते जाएँगे। अब इसे फ्राई करने के लिए मैंने oil गरम करने के लिए रख दिया था। oil गरम हो चुका है तो पहले इसे ऐड करते हैं, उस टाइम पे गैस स्लो रखेंगे। अब गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे, क्योंकि आलू पके हुए ही है तो इसे फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आप गैस की फ्लेम स्लो रखोगे तो कटलेट्स ऑयली बनती है। एक साइड टर्न कर दे और दूसरी साइड भी फ्राई होने दे। थोड़ी थोड़ी देर में इसे चलाते रहे ताकि दोनों साइड से अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर का ये फ्राई हो। इस तरह का एकदम क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन कटलेट्स हमें फ्राई करना है तो मैं इसी तरह से बाकी कटलेट्स भी फ्राई कर लेती हूँ। अब हमारी poha की कटलेट्स सर्विंग के लिए रेडी है। ये कटलेट्स ऊपर से क्रिस्पी और खाने में बहुत ही टेस्टी और फ्लेवरफुल बनती है। मैंने अभी इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे चटनी या दही के साथ भी सर्व कर सकते हो, तो आप भी एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। इसी तरह की और रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को SCBRIBE करना ना भूलें।